एवरीवन, आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर आज हम बात करेंगे प्रमुख अपडेट के बारे में। तो सिपाही भर्ती में लग गए यहाँ पर छः साल UPSSSC की हम लोग बात करेंगे, पीसीएस 2021 परीक्षा को लेकर बात करेंगे, असिस्टेंट प्रोफेसर और विभिन्न विभागों में आपके जो रिक्त पद हैं उनको लेकर बात करेंगे। तो कई सारे यहाँ पर अपडेट हैं, एक एक करके हम डिस्कस करेंगे। तो आज का सबसे पहला आपका अपडेट है कि सिपाही भर्ती में लग गए यहाँ पर छः साल। तो जहाँ पर UPSSSC जैसा आयोग होगा वहाँ पर छः साल तो लगना बड़ी बात नहीं है, क्योंकि ये बिल्कुल एक बेकार आयोग है जिसने बच्चों का भविष्य खराब करके रखा है। आबकारी शारीरिक मापदंड, शारीरिक शारीरिक परीक्षा व साक्षात्कार से होना था चयन। 2016 में शुरू हुआ था भर्ती, 2022 में अंतिम चयन परिणाम यहाँ पर जारी हुआ है। मतलब समझ सकते हैं कि ये आयोग किस तरह का है। एक भर्ती को पूरा करने में इसको छः छः साल लग जाते हैं। गजब का आयोग है जो बच्चों के फ्यूचर को बर्बाद करने में बहुत ही आगे इसका योगदान है, बच्चों का भविष्य बर्बाद करने में। यह आयोग बच्चों का भविष्य बनाता नहीं है, ये बर्बाद करता है। अगर आप छः साल किसी एक भर्ती में लगा देते हैं तो जो बच्चा फॉर्म भरा है, जिसने पेपर दिया है, जो इंतज़ार कर रहा है अपने रिजल्ट का, उसका क्या मानसिक उसका उस टाइम पर लेवल होगा, वो कितना दुखी होगा इस इन, इन सब चीज़ों से। लेकिन आयोग को इस पर कोई फ़र्क पड़ता नहीं है, ठीक है। चलिए, इन्होंने यहाँ पर इसको जारी कर दिया है। तो 405 बच्चों का यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है, तो इन सभी बच्चों का जो होली है बहुत अच्छा जाएगा, ठीक है। आगे यहाँ पर है कि पीसीएस 2021 की मुख्य परीक्षा से चार सौ उन्यासी छात्र बाहर कर दिए गए हैं, यानी कि अनुभव प्रमाण पत्र ना देने पर UPPSC ने निरस्त किया है इनका, ये पूरा इनका जो एप्लीकेशन है वो उसको यहाँ पर रद्द कर दिया है। तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग मुख्य परीक्षा 2021 में शामिल होने जा रहे चार सौ उन्यासी छात्रों को यहाँ पर उनका जो एप्लीकेशन है उसको रद्द कर दिया है और यह अभ्यर्थी अब तेईस मार्च से शुरू होने वाले पीसीएस मुख्य परीक्षा में शामिल नहीं हो पाएंगे। आयोग ने इनकी प्रवेश पत्र रोक दिए हैं और छात्रों ने प्रधानाचार्य पद के लिए आवेदन यहाँ पर किए हैं। आगे यहाँ पर है कि UPPSC ने पीसीएस के 678 पदों पर भर्ती के लिए आयोजित प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम पिछले साल एक दिसंबर को जारी किया था। सात हज़ार छः सौ अट्ठासी छात्र यहाँ पर मुख्य परीक्षा के लिए सफल हुए थे और सभी सफल छात्र आयोग ने मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन मांगे थे। ऑनलाइन आवेदन भरने के बाद उनकी हार्ड कॉपी आयोग में जमा करनी थी और प्रधानाचार्य पद के लिए आवेदन करने वाले छात्रों को आवेदन की हार्ड कॉपी के साथ तीन साल का अनुभव प्रमाण पत्र भी यहाँ पर जमा करना था, ठीक है। ये भी इनको देना था, जो कि यहाँ पर ये लोग दे नहीं पाए होंगे, तो इसलिए यहाँ पर ऐसा किया गया है, ठीक है।
प्रधानाचार्य पद के लिए हाई स्कूल या इसके ऊपर की कक्षाओं में न्यूनतम तीन वर्ष का अनुभव होना चाहिए और सैकड़ों छात्रों ने अपने आवेदन पत्रों के साथ अनुभव प्रमाण पत्र संलग्न नहीं किए तो कुछ छात्रों ने तीन वर्ष से कम अनुभव के प्रमाण पत्र लगा दिए। तो ऐसे में यहाँ पर चार सौ उन्यासी ऐसे यहाँ पर छात्र हैं जिनका मुख्य परीक्षा के लिए जो है इनका प्रवेश पत्र जारी नहीं किया गया है, ना ही उन्हें अब परीक्षा में शामिल होने दिया जाएगा। तो ये यहाँ पर एक आपका अपडेट है। आगे यहाँ पर आपका अपडेट है कि जीएस तय करेगा कौन देगा इंटरव्यू, यानी कि असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती सामान्य अध्ययन के प्रश्नों ने उलझाया तो विषयों से जुड़े प्रश्न सवालों ने दी राहत। यानी कि यहाँ पर जीएस का जो क्वेश्चन है काफ़ी अच्छे लेवल के पूछे गए हैं, तो इसीलिए यहाँ पर जिसका जीएस अच्छा होगा वो यहाँ पर आगे वाले स्टेप में जाएगा। यहाँ पर इसका ये कहने का मतलब है। बाकी यहाँ पर बिहार लोक सेवा आयोग में आपके 107 पद आए हैं, ठीक है। शहर नगर योजना टाउन प्लानिंग पर्यवेक्षक के यहाँ पर पद हैं, आप यहाँ पर जाके आवेदन अपना कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर अगला अपडेट है कि नकल कराने वालों पर लगेगी रासुका, यानी कि मुख्य सचिव ने नकल विहीन बोर्ड परीक्षा के लिए अधिकारियों के साथ पूरा एक अपना प्लान तैयार किया है। तो ये यहाँ पर सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। जो प्रदेश में जो बोर्ड परीक्षा होना है वो उस पर भी काफ़ी जो है एक सख्ती यहाँ पर दिखानी दिखाई जाएगी और ये आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर चार दशमलव चौहत्तर करोड़ बच्चों को मिलेगा वैक्सीन का सुरक्षा कवच। कोविड कोविन जो आपकी वेबसाइट है उस पर पंजीकृत आज से कर सकते हैं अपना, और 12 साल से कम आयु वाले बच्चों को नहीं लगेगा टीका। तो 12 से लेकर 14 यानी कि 12 से लेकर 14 साल तक के जो बच्चे हैं उनके लिए यहाँ पर ये सिस्टम शुरू किया जा रहा है, ठीक है। बाकी इसके अलावा जो साठ साल या उससे जो अधिक उम्र वाले हैं वो यहाँ पर बूस्टर डोज यहाँ पर लगवा सकते हैं, ठीक है। अधिक जोखिम वाले बच्चों पर केंद्रित रहेगा यहाँ पर जो है टीकाकरण। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे, आप सभी को पता है कि एक मामला चल रहा था हिजाब वाला। तो हिजाब इस्लाम में अनिवार्य प्रथा नहीं, कक्षा में ड्रेस कोड जरूरी, हाईकोर्ट ने यहाँ पर अपना फैसला सुना दिया है। अब यहाँ पर जो लोग यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट जाना चाहते हैं वो लोग सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, बट हाई कोर्ट यहाँ पर स्पष्ट शब्दों में बोल दिया है कि जो स्कूल है वो पढ़ने के लिए है, तो वहाँ पर आपको ड्रेस कोड पालन करना होगा हर हालत में, ठीक है। आपको छूट नहीं दी जाएगी, क्योंकि स्कूल होता है पढ़ने के लिए, ना कि नेतागिरी करने के लिए और ना ही जो है धर्म की राजनीति करने के लिए, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, चाहे आपका हिजाब हो चाहे आपका जो है कोई अन्य वस्त्र हो, ठीक है, सिंपल सी बात है, स्कूल है तो स्कूल में आपको ड्रेस कोड ही पहन के जाना चाहिए और कोर्ट ने यही यहाँ पर अपना फैसला सुना दिया है, ठीक है। अगर ये हाई कोर्ट भी कोई जाता है तब भी जो फैसला है वो हमें लगता नहीं कि कहीं से बदलेगा, क्योंकि यहाँ पर हाई कोर्ट ने बिल्कुल और भी चीज़ें बहुत स्पष्ट रूप से देखी है, उनको परखा है कि विवाद को तूल देने के पीछे थी अदृश्य ताकतें, यानी यानी कि हाई कोर्ट को पता है कि ये जो पूरा मामला है इसके पीछे कोई ना कोई साजिश टाइप का चल रहा है, तो इसीलिए हाई कोर्ट ने इस चीज़ को यहाँ पर बहुत सख्ती के साथ बता दिया है, ठीक है, कि इस पे जो है बस लोग भड़काने के लिए जो माहौल है उसको बिगाड़ने का काम कर रहे हैं। तो हाई कोर्ट ने बोला कि अगर आपको स्कूल जाना है, पढ़ना है, तो आपको यूनिफॉर्म ही पहन के जाना होगा, उसके अलावा आप यहाँ पर कुछ पहन नहीं सकते हैं, ना तो आप इसका विरोध कर सकते हैं, ठीक है। बाकी जिसको जाना है सुप्रीम कोर्ट वो जा सकता है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ अन्य आपके पद हैं जिन पर आपका भर्ती होना है, रिक्त पद आपके हैं, जैसे कि झारखंड लोक सेवा आयोग के आपके यहाँ पर 78 पद हैं, इस पर आप लोग यहाँ पर अपना फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। M M R C limited में यहाँ पर आपके 40 पद है, यहाँ पर आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। और इसके अलावा राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के 1136 पद हैं। पशुपालन विभाग में आपका पशुधन सहायक भर्ती, तो यहाँ पर भी आप अपना फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी आज की प्रमुख यहाँ पर अपडेट है जो कि हमने आपको बता दिया है। एक और यहाँ पर आपका अपडेट है, UPSSSC का जो परीक्षा कैलेंडर है वो कब तक जारी हो सकता है। जैसा कि पता चला है कि होली के बाद सभी परीक्षाओं से संबंधित आपका जो भी नया अपडेट है या परीक्षा उस भर्ती में क्या होना है, क्या बाकी रह गया है, पूरा जो अपडेट है वो परीक्षा कैलेंडर के माध्यम से होली के बाद जारी हो जाएगा। यानी कि आपका जो मार्च महीने मार्च महीने के एंड में लास्ट वीक तक आपका परीक्षा कैलेंडर आ जाएगा कि कब कौन सा पेपर होना है और किस भर्ती में क्या चल रहा है, क्या आगे का प्रोसीजर बाकी है जिसको पूरा कराना है। तो होली के बाद आपका UPSSSC आयोग परीक्षा कैलेंडर को जारी करेगा। टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।